अस्सलाम वालेकुम। शेख, मेरा ये सवाल है कि आजकल जो दीन में सबसे ज़्यादा हार्ड अगर कुछ लगता है लोगों को तो वो दाढ़ी रखना है। मतलब तो दाढ़ी रखने का कुछ मतलब हदीस है कि ऐसा मतलब कि हराम है या कुछ मकरूह है? कुछ लोग दाढ़ी को तराशते भी हैं, मतलब बराबर करते हैं उसको, तो ये मकरूह बोलते हैं इसको, ये करने को, मतलब हराम नहीं बोलते। तो इसका islam में क्या हुक्म है? और मूँछों को तराशने का हुक्म है, तो कुछ लोग उसको पूरा ही मतलब काट देते हैं, तो वो उसको भी कुछ लोग हराम बोलते हैं। तो ये थोड़ा मेरा कन्फ्यूजन क्लियर कर दो, जज़ाकल्लाह।
भाई ने सवाल किया कि दाढ़ी के मामले में लोग बहुत ज़्यादा इस मामले में परेशान होते हैं, ख़ासतौर से यूथ, नौजवान, और उनको लगता बड़ी सख्ती है ये कि भाई रखो ज़रूरी है, क्या करें इस मामले में। देखिए मैं एक चीज़ बताऊंगा, एक तो एक हुक्म होता है दीन और शरीयत का, और एक होता है माहौल और समाज में चलन। कभी कभार हुक्म और चलन मिल जाए तो फिर वाह वाह हो जाता मामला, मतलब बहुत ज़बरदस्त हो जाता। और कभी हुक्म हो और चलन ना हो तो बहुत मुश्किल होता है इंसान को अमल करना, क्योंकि समाज पूरा उसके ख़िलाफ़ होता है। जैसा मिसाल देता हूँ, कोरोना आ गया, शादियाँ आसान हो गई, सस्ती हो गई, जल्दी हो रही, बग़ैर रसूमात की हो रही। तो मुसलमानों को कोरोना का डर है लेकिन अल्लाह का डर नहीं होता शादियों के मामले में, है ना। कोरोना के डर से क्या क्या नहीं हो रहा, कितनी सादी शादियाँ हो रही। मैं कुछ शादियों में गया जिनके ख़ानदानों में ऐसी शादियाँ होती कि दावतें आम होती, और अभी शादियों में गए लॉकडाउन खुलने के बाद तो हाल ये है कि पचास लोग, सौ लोग, दो सौ लोगों को बुलाया जा रहा सर। मैंने कहा कितना सादा है यार, कितने कम में खाना हो गया। तो बोले तीस हज़ार में खाना हो गया पूरा, हॉल का दो हज़ार किराया गया, पैंतीस हज़ार में तो सब निपट दिए। बोले जहाँ के तीन तीन चार चार पाँच पाँच दस दस लाख खर्च करने को पीछे नहीं हटते थे। तो सादगी देखिए ना आप, एक शादी को सादा करना चाहिए और एक समाज ने क्या होगा, बीमारी ने मजबूर कर दी, तो चलन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो अब मैं आपको बताता हूँ, यूरोपियन कॉलोनाइजेशन से पहले जब यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक, जिसमें ख़ासतौर से ब्रिटेन, उसके बाद स्पेन, उसके बाद पुर्तगाल, पोर्चुगीज़, उसके बाद नीदरलैंड, ठीक है, ये तमाम जब ये लोगों ने कॉलोनाइजेशन किया और जब muslim ममालिक पहले इटली है इसमें, जब muslim ममालिक पहुँचे तो ये लोग दाढ़ी नहीं रखते थे। तो मुसलमानों ने पहली बार एक कौम की कौम को देखा जो बगैर दाढ़ी रखने में, और फिर वहाँ से एक चलन चल पड़ा उनके साथ रहने में, उनकी तहजीब, उनका लिबास, उनके कपड़े, वो सब लेते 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 हाल ये होगा कि उनके जैसा दिखना भी लोगों ने पसंद किया। तो फिर एक माहौल ऐसा बन गया कि लोग ज़्यादातर दाढ़ियाँ नहीं रखने लगे। नतीजे में ये हो गया कि समझे ना फिर कि जो लोग रखना चाहते हैं उनको मुश्किल होगी। मतलब शरीयत के हुक्म में दाढ़ी रखो, समाज भी अमल कर रहा था तो आसान था, शरीयत के हुक्म में दाढ़ी रखो, समाज अमल नहीं कर रहा तो थोड़ा मुहाल हो गया, समझ, अमल करना बहुत टफ जाता है इस सिचुएशन। तो उसी का आज नतीजा है कि अक्सर दाढ़ी लोग नहीं रखते। तो यूथ को जब दाढ़ी रखने का हम कहते हैं तो उनको तकलीफ जाती है, उसमें मुश्किल होता है, लोग भी वो करते हैं। मैं अपना एग्जाम्पल दूँ, जब मैं कॉलेज में था तो मैंने एक नौजवान होने के नाते, जो नौजवान जैसे होते मैं वैसे ही नौजवान था, लेकिन बस एक एक बात ये थी कि मैंने दाढ़ी कभी काटा नहीं था।
तो एक धुन थी या जो भी एक वो था कि नहीं, बोल जमाल दाढ़ी का कॉन्सेप्ट होता है ना अपन, क्या हकीकत है मुझे नहीं मालूम शरण उसकी, दाढ़ी तो दाढ़ी रखना ही चाहिए islam में, इन लोग बोलते हैं जमाल दाढ़ी। तो बहरहाल मैंने कभी काटा नहीं था। तो वो क्या होता, पहले यहाँ आ जाते, यहाँ आ जाते, यहाँ एक चट्टा आ जाता, यहाँ आ जाते, यहाँ ऐसा बाल आ गए। तो लोग क्या बोलते थे, अभी काटो एक दो साल, जब पूरी आगे तो रख लेना। अब ये, ये शैतानी हीले अब यहाँ से शुरू होते, अभी काटो जब पूरी आ गई तो फिर रख लेना, क्योंकि समाज नहीं रखता ना। देखिए ये प्रॉब्लम शुरू होते थे, कई चीज़ें मुझे होते थे। फिर क्या होगा, वो आते थे यहाँ आ गई, अरे वो यहाँ अच्छी नहीं लग रही, क्या बकरा दाढ़ी, हाँ लोग बोलते थे, मजाक उड़ाते थे, अरे ये क्या बोकुड़ के ऐसा रख लिए, बकरे के ऐसा रख लिए, ये इतना है। हालांकि वो सोचते नहीं लेकिन बोल देते बगैर सोचे समझे। तो उससे क्या होता, आदमी डिमोटिवेट होता, समझ। तो वो ऐसी लंबी आती थी तो मैंने उसको दबाना चालू कर दिया, दाढ़ी आ रही थी तो उसको दबाता था। तो एक ज़माना आया कि वो दबते दबते यहाँ से आके ऐसी गोल हो गई। इतने दिन दबाया मैंने उसको, समझ, चार पाँच साल ऐसा दबा के यूँ रखना, यहाँ आ गए। अब जब वो यहाँ से मुड़ी तो अब क्या करना, तो फिर सीधा करना चालू हुआ। सीधा करते हो दो महीने में इतनी लंबी हो गई फिर वो, क्योंकि वो दबा के रखते थे ना, तो अचानक बड़ी दिखने लगी सीधा करना। तो लोग क्या करते हैं, आपको डिमोटिवेट करते हैं। तो ये उसी का असर है। और ये असर फिर कहीं नहीं बचा, muslim ममालिक भी वैसी हो गए, गैर muslim ममालिक में जब मुसलमान बसते वो भी ऐसी हो गए। तो नतीजा ये होगा कि सारे लोग चूँकि समाज में नहीं रखते तो नौजवानों के लिए मुश्किल है। लेकिन अब deen का क्या हुक्म, याद है कि deen का हुक्म ये है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई रिवायतें जो सही दर्जे की है, बुखारी की है, muslim की है और सित्ता पूरी छः किताबों और दीगर कुतुब हदीस में आती है, वो यह है कि दाढ़ियों को छोड़ दो और मूछों को तराशो, दाढ़ियों को माफ़ कर दो और मूछों को तराशो, मूछों को पस्त करो और दाढ़ियों को छोड़ दो, मजूसियों से अलग दिखो, मूछों को तराशो, दाढ़ियों को छोड़ दो, यहूद और नसारा से अलग दिखो, मूछों को तराशो और दाढ़ियों को छोड़ दो। कई रिवायतें, कई रिवायतें, पाँच छः तो मैं जानता हूँ जिसमें हुक्म है कि मजूसियों से अलग दिखो, मजूसी मूछें बड़ी करते थे और दाढ़ी रखते थे, मूछों को तराशो, दाढ़ी को रखो। यहूदियों की मुखालिफत करो, यहूदी क्या करते थे, दाढ़ी बढ़ाते थे और मूछें बढ़ाते थे, मूछों को तराशो और दाढ़ियों को छोड़ दो। यहूदी दाढ़ी छोड़ते थे लेकिन मूछों को बड़ी करते थे, साथ में मूछें मुंह पे आते थे, आपने तराशने का हुक्म दिया, ठीक। अब इसमें दाढ़ी में याद रखिए, दाढ़ी को छोड़ देना है, उसको माफ़ कर देना, कट छट करना, तराशना, किसी चीज़ का भी हुक्म मिलता नहीं हमें, लोग करते हैं बहरहाल, लेकिन वो अमल दुरुस्त नहीं है। दूसरा, ये मूछों को पस्त करने का हुक्म है, अगर पस्त के बदले को पूरा साफ कर देता तो उन्होंने कहा ये दुरुस्त नहीं है, क्योंकि हदीस की ये शरह और समझ नहीं है। पस्त से मुराद को छोटा करो, जितना छोटा करते छोटा करो, लेकिन कैंची से करो, वस्तरा मत लगाओ, मूंडो मत, जिसको बोलूंगा मामला। तो आप कैंची से कितना छोटा कर सकते हैं, एकदम छोटा भी कर सकते हैं, कोई मसला, लेकिन उसको मूंडना नहीं, ठीक है, मूंडना नहीं। साइंटिफिक भी हम जानते हैं कि दाढ़ी और मूछी का इलाका अगर आप उसको मूंडते हैं, जब उसको छिल देते हैं आप किसी चीज़ से, तो पता ही चलता है कि जो हार्मफुल यूवी रेज होती है, अल्ट्रा वायलेट रेज, वो इफेक्ट करती है उतने हिस्से को और ओरिजिन काला होना शुरू हो जाता है, ठीक। तो साफ करने के उसके बदले आप तराशो, जितना भी आपको छोटा करना है वो करना है, ठीक। तो लिहाजा को जो कटछट करता है तो उनको बुरा नहीं बोलना चाहिए, इसलिए कि वो भी कुछ लोगों की वो समझ है बहरहाल, लेकिन अक्सरियत ने छाटने के बारे में तो किसी ने भी नहीं कहा दाढ़ी का, और मूछों के बारे में पस्त करना चाहिए, जितनी पस्त कर सकते, लेकिन पूरी साफ वस्त्र से करना ये दुरुस्त नहीं होगा, मैं ये कहूँगा, मेरा ये अपना राय है। लेकिन तो चूँकि माहौल में चूँकि सिस्टम नहीं है तो नौजवानों के लिए बड़ा मुश्किल जाता है।
लेकिन मैं कहूँगा ये रखें, क्योंकि deen asaan hai, मैंने टॉपिक तो लिया, लेकिन इतना भी नहीं कि आप दीन के अहकामात को पूरा छोड़ने लगे, ठीक है। और लोगों ने समझा खूबसूरती का मयार है अगर दाढ़ी ना हो, लेकिन मैं समझता हूँ ऐसा कोई मसला नहीं है। हम जानते हैं कि चंद जो खूबसूरत लोग आज के हमारे दौर की भी जो दुनिया में गुजरते हैं, दुनियावी मयार पे मोस्ट ब्यूटीफुल मैन अगर आप देखेंगे तकरीबन दस बताएंगे तो आठ दाढ़ी वाले होंगे उसके अंदर। आज भी जो सबसे खूबसूरत लोग दुनिया के मर्द बताते हैं ना, तो उनमें आज भी अगर दस है टॉप मोस्ट तो उसमें से चार पाँच छः सात को दाढ़ी मिलेंगी आप। आप समझ रहे, दाढ़ी खूबसूरती के ख़िलाफ़ नहीं है याद रखिए। ये नेचुरल आती है मर्दों को, नेचुरली बढ़ती है, जैसे सर के बाल आते हैं पैदाइश के साथ बड़े होते हैं तो बगल के बाल आते हैं, ज़ेरे नाप बाल आते हैं, उसी तरह मूछे के बाल आते हैं, दाढ़ी के बाल आते हैं ना, कान के अंदर फिर एक उम्र के बाद बाल आना चालू होते हैं, ये हार्मोनल चेंजेस की वजह से होता है। तो इसको आप जो है रखें, ये खूबसूरती की अलामत याद रखिए, इससे आदमी बदसूरत नहीं लगता। दाढ़ी साफ़ करना को खूबसूरती की अलामत मैं नहीं समझता हूँ, क्योंकि हम जानते हैं लोग, बहरहाल आज तक ट्रेंड है तो ट्रेंड के बहाव में भी लोग बहुत सारे आजकल दाढ़ी रख रहे हैं, लेकिन याद रखिए आप सुन्नत समझ के रखिए, ट्रेंड से मत रखिए, क्योंकि सुन्नत रखने के इंशाअल्लाह इंसान को अजर और सवाब मिलता है। तो लिहाजा माहौल में चूँकि सब नहीं रखते तो मुश्किल जाता है, लेकिन नौजवानों से गुजारिश करूँगा, दाढ़ी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत है और दुनिया के आप सबसे खूबसूरत इंसान थे और तमाम अम्बिया अलैहि सलातु वस्सलाम की सुन्नत है जो दुनिया के सबसे खूबसूरत इंसान थे। हत्ता कि यूसुफ़ अलैहि सलातु वस्सलाम भी दाढ़ी वाले थे, जिनके ताल्लुक़ से रिवायत है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया की खूबसूरती को दो हिस्सों में तकसीम किया, एक हिस्सा यूसुफ़ को दिया तो दूसरा एक हिस्सा सारी इंसानियत में दिया, और वो दाढ़ी वाले थे और हम सब जानते हैं सारे अम्बिया दाढ़ी वाले थे। तो लिहाजा खूबसूरती से दाढ़ी का कोई ताल्लुक़ नहीं, इंसान इससे खूबसूरत भी दिखता है, इससे हिल्म वाला दिखता है, इससे समझदार दिखता है और क्या कुछ नहीं यार। मैं आपको कितने एग्जाम्पल दूँ, दो तीन नौजवान अगर लड़ ले और कोई बड़ा आदमी उनको समझाने आए और उसमें एक दाढ़ी वाला हो तो सब क्या बोलते, तुम बोलो बस, तुम बोलो बस, चलो तुम बोलो, क्या है इसका फैसला। वो बोलता है यार मैं इससे छोटा है, हमारे मेरे को फैसला करने बना रहे, उसकी दाढ़ी की वजह से उसको फैसला कुन समझा गया। होता ही नहीं होता है। मुझे अच्छे से याद है, हम लोग एक बार खेल रहे थे ग्राउंड के अंदर और किसी बच्चे ने एक शॉट मार दिया और वहाँ एक बस्ती थी जहाँ बहुत गरीब लोग रहते थे, तो उनके बैतुल खला नहीं तो उनकी औरतें वगैरह आती थी, बॉल चला गया। रूल ये था कि वहाँ जब तक नहीं जाना जब तक कि मालूम ना कर ले कि वहाँ कोई है तो नहीं, लेकिन वो बच्चा चला गया, वहाँ ख़वातीन बैठी हुई थी और वो बड़ा मसला हो गया, वो कौम के पूरे लोग आ गए उधर से, उन्होंने बुला के ला लिया और एक भीड़ जमा हो गई। लेकिन अब इधर muslim बच्चे और उधर वो कौम के बच्चे, अब ऐसा था अगर वो कुछ करते तो एक लड़ाई हो जाती और बड़ा मसला होता। तो अब उनको लड़ना भी था लेकिन सिचुएशन को कंट्रोल में भी रखना था, क्योंकि गुस्सा तो था उनके। तो जब वो लड़ने आए तो वो औरतें थी, वो चिल्ला रही थी, ये वो ऐसा कर रहे थे, ये लड़का है, ये लड़का है, फलाना। अब वो सिचुएशन क्या, मैं पहुंच गया और पूरे लड़कों में हम सब एक ही उम्र के, मेरे को दाढ़ी थी लेकिन, तो बोले तुम बोलो वह सब क्या फैसला करते तुम। <laughs> फैसला मैं क्या फैसला करूं, तो तुम बोलो बोले। तो उन्होंने मेरे तरफ क्यों देखा, मैंने गौर किया, हालांकि मैं हाइट में भी कम, दुबला पतला, मुझे क्यों किया, मैंने मेरी दाढ़ी की वजह से उन्होंने मुझे एक फैसला कौन समझ लिया कि ये इंसाफ कर सकता था। मतलब एक उम्र उसमें एक सेंस डेवलप हो गया, ये समझाना। बहरहाल बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर मैं समझता हूँ, तो बहरहाल रखिए। और सबसे अव्वल तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत है और आपका हुक्म है और नबी से मोहब्बत की अलामत है कि उन्होंने जो हुक्म दिया उसको करने में हम पीछे नहीं हटते, याद रखिए। किसी ने।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बने। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए Video में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।